नमस्कार, मैं हूं रंजन सिंह और आप देख रहे हैं News4Nation. आपको बता दें कि लगातार bihar में कोरोना संक्रमण की जो रफ्तार है वो बढ़ती जा रही है और साथ ही साथ बात कर ले कि तमाम जो राजद के राष्ट्रीय जनता दल के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं Jagdanand Singh, उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को कहा है कि जिस तरह से तमाम जो लोग हैं वो सरकार की मदद करना चाहते हैं, सरकार किस तरीके से जो विपक्षी दल है उससे मदद लेना चाहते हैं। यही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि जिस तरह से बात कर ले कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के आह्वान पर तमाम जो जनप्रतिनिधि हैं वो अपने अपने क्षेत्रों में अपने अपने स्तर से तैयारियां कर रहे हैं, लोगों को जागरूक कर रहे हैं। और भी क्या कुछ कहा है Jagdanand Singh ने, आइए आपको विस्तार से बताते हैं। राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh ने कहा है कि कोरोना के इस महामारी में सरकार को हर प्रकार से सहयोग देने को तैयार है। सरकार बताए कि वह किस प्रकार का सहयोग विपक्ष से लेना चाहती है। ऐसे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के निर्देश पर पार्टी के सभी विधायक और पार्टी के सभी इकाइयों सहित दल से जुड़े साथी पहले से ही अपने अपने क्षेत्रों में सक्रिय हैं। अधिक से अधिक लोगों को जांच करवाना और संक्रमित लोगों को समुचित उपचार के साथ सुरक्षात्मक उपयोग के प्रति जागरूकता पैदा करने का काम कर रहे हैं। लेकिन गैस और सिलेंडर, गैस और वेंटिलेटर की व्यवस्था करना तो सरकार के अधिकार क्षेत्र में है। दल से जुड़े एक विधायक ने तो नवादा जिले में अपनी निजी फंड से 50 बेड की व्यवस्था भी कर दी है। उन्होंने कहा कि सरकार को बताना चाहिए कि उसे विपक्षी दलों से किस प्रकार का सहयोग चाहिए। अभी सबसे अधिक परेशानी ऑक्सीजन गैस का लेकर हो रही है, जिसका आवंटन केंद्र सरकार करती है। अस्पतालों में वेंटिलेटर और बेड की व्यवस्था सरकार करती है। दवाइयों पर नियंत्रण सरकार का है। अब इसमें सरकार की वास्तविकता स्थिति क्या है उसे सार्वजनिक रूप से बताना चाहिए। सरकार सरकारी स्वास्थ्यकर्मी और प्रशासनिक महकमा के लोगों को भी अपनी जान पर खेलकर उपलब्ध साव-, उपलब्ध साधनों का इस्तेमाल करते हुए अपने स्तर से बेहतर सेवा देने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन साधन उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी सरकार की है। राजद से जुड़े चिकित्सा और तकनीशियन पहले से ही निःशुल्क सेवा दे रहे हैं। सरकार अपने स्तर से यदि इनका सेवा लेना चाहती है तो यह जानकारी उपलब्ध कराए। राजद के साथ ही सेवा देने को तैयार हैं। वहीं राजद के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि यदि सरकार को आर्थिक सहयोग की आवश्यकता है तो वह भी उन्हीं के हाथ में है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने निर्देश पर हमारे सभी विधायक अपनी पूरी राशि आर्थिक सहयोग के रूप में देने को तैयार हैं। पिछले बार भी हमारे दल के विधायकों द्वारा सरकार को सहयोग मिल दिया गया था, लेकिन उस राशि का कहां खर्च किया गया इसकी जानकारी भी सार्वजनिक होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि तत्काल अभी चौदह चौदह लीटर वाली कम से कम सौ सौ गैस सिलेंडर सभी जिलों को उपलब्ध करानी जरूरी है। जिलों की आबादी के अनुसार सिलेंडर की संख्या निर्धारित की जा सकती है। बड़े अस्पतालों सहित सदर अस्पताल और रेफरल अस्पतालों में खबर पड़े वेंटिल खराब पड़े वेंटिलेटरों को तत्काल मरम्मत करवाकर उसे इस्तेमाल योग्य बनाया जाए और वेंटिलेटर के हिसाब से गैस की आपूर्ति बढ़ाई जाए। उन्होंने कहा है कि सरकार की सारी व्यवस्था स्पष्ट स्पष्ट है, कितना बेड गैस और वेंटिलेटर की आवश्यकता है वो कितना उपलब्ध है यह स्पष्ट ही नहीं है। हर तरफ अस्त व्यस्त की स्थिति है जिससे लोग परेशान हैं। उन्हें पुनः दोहराते हुए कहा है कि आपदा के इस घड़ी में राजद bihar की जनता के साथ खड़ी है और सरकार की हर तरह से सहयोग देने को तैयार है। अब सरकार को यह तय करना है कि वह किस रूप में सहयोग लेना चाहती है। उन्होंने पार्टी के विधायक और पार्टी के साथियों से कहा है कि वे अपने अपने क्षेत्रों में बने रहें और अपने स्तर से हर ऐसा प्रयास करते रहे जिससे किसी को परेशानी नहीं हो। तो जिस तरह से बात कर ले कि आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh ने सरकार से कहा है कि अगर सरकार को उनसे किसी तरह की ज़रूरत हो वेंटिलेटर और जो ऑक्सीजन की बात कर ले तो यह जो है मुहैया मुहैया कराना सरकार का काम है, लेकिन उसके अतिरिक्त अगर सरकार जो है विपक्ष से कोई किसी तरह की मदद लेना चाहती है तो वह मदद करने को तैयार है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि जिस तरह से डॉक्टरों की कमी हो रही है तो उसको लेकर भी उन्होंने कहा है कि जो तमाम जो राजद के जो डॉक्टर्स हैं, जो टेक्नीशियन हैं, उनकी भी अगर सरकार मदद लेना चाहती है तो वो मदद भी ले सकती है। और भी अपडेट्स देंगे, बने News4Nation के साथ। नमस्कार।